Hello friends, welcome to your channel TradeStar. आज हम एक स्मॉल कैप स्टॉक का chartanalysis करेंगे एंड ये जो स्टॉक है आने वाले टाइम में यहाँ पे आपको मल्टीफोल्ड रिटर्न दे सकता है एंड आपको कौन सा लेवल पर एंट्री करना है एंड कहाँ पे यहाँ पे स्टॉप लॉस देना है, डिटेल्स पे आज की वीडियो में हम एनालिसिस करेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आप TradeStar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। देखिए, जो स्मॉल कैप स्टॉक होता है वो हाई रिस्क होता है, जिसके पास रिस्क लेने का एपेटाइट है वो यहाँ पे पोजीशन बना सकते हैं। अगर आप बिगनर है मार्केट में तो इस स्टॉक को आप अवॉइड कर सकते हैं एंड लर्निंग के लिए कैसे प्राइस एक्शन काम करता है वो आप education पर्पज से देख सकते हैं। लेकिन पैटर्न बहुत ही अच्छा बना है, आपका रिस्क एपेटाइट के ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि जो स्मॉल कैप स्टॉक है वो कभी भी सर्किट लग सकता है, अपर सर्किट भी एंड लोअर सर्किट भी। अगर आप proper quantity and risk management नहीं करेंगे एंड एक ही स्टॉक में सारा क्वांटिटी आप बाय कर लेंगे तो आपके लिए दिक्कत हो सकता है। आपको हमेशा से स्मॉल कैप बाइंग करने से पहले आपका रिस्क डिफाइन करना चाहिए एंड आपका पोर्टफोलियो का कुछ परसेंट डाइवर्सिफाई कर सकते हैं अगर आपको सही लगता है तो। तो देखिए, जो स्टॉक का नाम है HCL Infosystem and आपके स्क्रीन के सामने जो चार्ट ओपन हुआ है, ये चार्ट ओपन हुआ है HCL Infosystem का एंड यहाँ पे जो मैं टाइम फ्रेम सिलेक्ट किया हूँ वीकली। अगर आप इस स्टॉक का चार्ट को देखेंगे तो देखिए प्राइस एक लॉन्ग टर्म डाउन ट्रेंड के बाद मार्च में जैसे ही हर स्टॉक बॉटम बनाया था, इस स्टॉक भी यहाँ पे बॉटम बना था। उसके बाद देखिए प्राइस कंटिन्यूसली ट्रेंड में चल रहा था। प्राइस के लिए एक मेजर रेजिस्टेंस जोन था यहाँ पे 11.8 की। देखिए कितना बार जब भी प्राइस 11.8 के आसपास आया था प्राइस को यहाँ से रिजेक्शन मिला था। लेकिन यहाँ पे अगर देखेंगे तो 7 जून जो वीकली कैंडल है यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट आया है और जो यहाँ पे कैंडल बना है एक मारूबाजू कैंडल बना है। देखिए कोई भी ब्रेकआउट लेवल के आसपास और इस टाइप का स्ट्रॉन्ग मारूबाजू कैंडल देकर ब्रेकआउट करता है प्राइस तो यहाँ पे एक बुलिश मोमेंटम देखने को जनरली मिलता है। लेकिन प्राइस ने यहाँ पर क्या किया है, ब्रेकआउट करने के बाद थोड़ा सा हाई लगाया था, उसके बाद अभी करेक्शन करके जो पहले उसके लिए रेजिस्टेंस जोन था जो 11.8 प्राइस जब ब्रेकआउट करेगा एंड पुल बैक करेगा वही रेजिस्टेंस जोन अभी एक्ट एज ए सपोर्ट जोन, जैसे कि एग्जैक्टली यहाँ पे हो रहा था। पहले 11.8 लेवल रेजिस्टेंस था, लेकिन अभी जो प्राइस ब्रेकआउट करके नीचे आ रहा है ये लेवल अभी के लिए act as a support level. अगर आप यहाँ पे 13.7 के आसपास बाय करते हैं, आपको एक साथ कभी भी क्वांटिटी बाय नहीं करना है। आपको क्या करना है, अगर बाय करना है आप इस जोन में अक्यूमुलेट करना है। 13.7 से 11.5, ये जोन रहेगा आपका अकुमुलेशन जोन, क्योंकि प्राइस लगता है कि यहाँ से सपोर्ट लेगा, उसके नीचे नहीं जाएगा। तो आपके लिए एक अकुमुलेशन जोन बन रहा है, वो बन रहा है 13.7 से 11.5 का। इस जोन में शायद प्राइस थोड़ा कंसोलिडेशन कर सकता है। इस जोन में आपको धीरे धीरे करके क्वांटिटी आप बाय कर सकते हैं। एंड आपको स्टॉप लॉस कहाँ पे देना है, यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस देना है 11 के नीचे क्लोजिंग बेसिस पर, डेली क्लोजिंग बेसिस पर आप 11 के नीचे दे सकते हैं। देखिए पैटर्न बहुत ही अच्छा बना है, प्राइस ने कंसोलिडेशन पहले किया, उसके बाद ब्रेकआउट से पहले देखिए यहाँ पे कंसोलिडेशन भी किया था एंड यहाँ पे पैटर्न बना था, इसको आप बोल सकते हैं कप एंड हैंडल पैटर्न। ये हो गया उसका कप एंड ये हो गया उसका हैंडल। एंड जो लॉन्च पैड पैटर्न था यहाँ पे, जहाँ पे कि प्राइस को लॉन्चिंग हुआ था, यहाँ पे देखिए बना है बॉक्स पैटर्न, मतलब मल्टीपल चार्ट पैटर्न एक साथ यहाँ पे बना है। एंड यहाँ पे स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ यहाँ पे 11.8 का प्राइस को ब्रेकआउट किया था। अगर हम सारा टेक्निकल पैरामीटर देखेंगे तो यहाँ पे एक बुलिश सिनेरियो दिखाई दे रहा है, उसके साथ ब्रेकआउट आने के बाद प्राइस जो यहाँ पे हाई लगाया था वो था प्राइस 21.7 का। उसके बाद अभी प्राइस करेक्शन किया है, करेक्शन करने के बाद अभी एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट के आसपास trading कर रहा है। हाँ, यहाँ पे आपको अच्छा रिस्क रिवार्ड जोन में मिल रहा है, लेकिन आपको क्वांटिटी एंड आपका पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करके रखना है। सिंपली आपका अक्यूमुलेशन जोन है 13.7 से 13.7 से 11.5 एंड आपको स्टॉप लॉस देना है डेली क्लोजिंग बेसिस पर 11 के नीचे। आई होप कि आप समझ पाए होंगे। एंड यहाँ पे आपको टारगेट कहाँ रखना है, देखिए पहला टारगेट रहेगा यहाँ पे जो स्विंग हाई बना है 21 का पहला टारगेट, एंड जो दूसरा टारगेट यहाँ पे रहेगा वो रहेगा 38। आप इनिशियली 21 एंड 38 के लिए HCL Infosystem में लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं, लेकिन आपको स्टॉप लॉस भी फॉलो करना है एंड आपका रिस्क रिवार्ड एंड क्वांटिटी को आपको मैनेज करना है। विदाउट प्रॉपर क्वांटिटी मैनेजमेंट आप कभी भी नेट में प्रॉफिटेबल हो नहीं पाएंगे, क्योंकि आप जितना भी स्ट्रेटेजी यूज कर लीजिए, अगर आपका प्रॉपर क्वांटिटी मैनेजमेंट सही नहीं है तो आप नेट में प्रॉफिटेबल हो नहीं पाएंगे। तो इसीलिए आपको risk reward, quantity management and आपका पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करके रखना है। एंड एक ही स्टॉक पर सारा क्वांटिटी बाय नहीं करना है, क्योंकि जो स्मॉल कैप रहता है वो बहुत ही हाई रिस्क होता है। ये अपर सर्किट भी लग सकता है एंड लोअर सर्किट भी लग सकता है। इसीलिए आपका क्वांटिटी को बैलेंस कीजिए एंड 11 के नीचे आपको स्टॉप लॉस देना है एंड एक्युमुलेशन करना है 13.7 से 11.5 के बीच में and stop loss below 11 and यहाँ पे टारगेट देना है 21 एंड 38 का। आई होप कि सारा सिनेरियो चार्ट का आप समझ पाए होंगे। प्राइस जो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट के आसपास बन रहा है, अगर रिस्क लेना ही है तो इस जोन में रिस्क ले सकते हैं, नहीं तो और भी बहुत सारे सेफ स्टॉक है। अगर आप बिगनर है मार्केट में, मार्केट कैसे काम करता है वो मालूम नहीं है, लार्ज कैप में पहले काम कीजिए, उसके बाद जैसे ही आपका लर्निंग कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आप स्मॉल कैप आकर प्रैक्टिस कर सकते हैं स्मॉल स्मॉल क्वांटिटी से। यहाँ पे आप कैसे प्राइस एक्शन बनता है उसको सीखिए एंड आपको प्राइस एक्शन को समझे, उसके साथ आने वाले टाइम में धीरे धीरे करके ट्रेड ले। आई होप आप समझ पाए होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.